हेलो बच्चों, welcome back to my another video. And आप देख रहे हैं Union Pathsala एंड ये पार्ट थ्री है Data handling की, जो कि class 6 की। आपने मेरी पिछली video नहीं देखी है तो जाके देखें और उसके बाद इस video पे आएँ। एंड आज मैं समझाने वाला हूँ Pictograph and bar graph. ठीक है, सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे Pictograph क्या होता है, उसके बाद डिस्कस करेंगे Bar graph क्या होता है। अगर आप चैनल पर नए हो तो like share subscribe ज़रूर लगाएं एंड ऐसे ही लेटेस्ट video पाने के लिए, और मज़ेदार मैथ्स सब सब्जेक्ट इसी चैनल पे आपको मिलेगी कुछ ही दिनों में। तो चलिए देखते हैं। यहाँ द, द वर्ड जो पिक्टो है, पिक्टो का मतलब होता है पिक्चर। क्या होता है? पिक्चर, पिक्चर या फोटो या इमेज। ठीक है, तो Pictogram से हमको समझ में आ रहा है या Pictograph से समझ में आ रहा है। Pictograph को ही Pictogram भी बोलते हैं। Pictograph के क्या समझ में आ रहा है? कोई तरह पिक्चर की बात हो रही है। तो यहाँ पे क्या होता है इस, इस ग्राफ में, people can usually grasp information quickly and easy from the graph. अगर कोई भी चीज़ हम लोग ग्राफ के फॉर्म में अगर उसको रिप्रेजेंट कर देते हैं कि आज का पॉपुलेशन, अ, जनवरी में इतना पॉपुलेशन था, टू, फिर फरवरी में बढ़ गया, फिर जनवरी में घ-, अ, मार्च में घट गया, तो ग्राफ के फॉर्म में अगर कोई भी चीज़ को हम रिप्रेजेंट करते हैं तो वो हमको ईजिली समझ में आती है। इसलिए हम लोग ग्राफ का मदद लेते हैं, ये Pictograph का मदद ले सकते हैं, Bar graph का मदद ले सकते हैं। और भी ग्राफ्स होते हैं जो कि मैं, मुझे उतनी नहीं पढ़ानी क्योंकि ये class 6 की है तो मैं class 6 लेवल पे ही पढ़ाऊँगा। तो चलिए देखते हैं Pictograph क्या होता है। अब Pictograph मीन्स अ पिक्चर और सिंबल। क्या होता है? पिक्चर या सिंबल को Pictograph कहते हैं। इसको it is also known as pictogram, जैसा कि मैंने बताया इसको Pictogram के भी नाम से जाना जाता है। तो मैथ्स तो सिर्फ थियोरेटिकल चीज़ नहीं है जी, प्रैक्टिकल चीज़ है। ठीक है, इसे मैं क्वेश्चन सॉल्व करके समझाऊंगा कि Pictograph कैसे सॉल्व करते हैं, और कोई भी तरह का Pictograph आपको मिलेगा तब आराम से एग्जाम में सॉल्व कर सकते हो। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1 क्या बोल रहा है। क्वेश्चन बहुत ईजी है। A pictograph below show the total mass of old magazine, magazine sent for recycling for 4 family in a year. ठीक है, रिसाइकलिंग के लिए भेजा जाता है, 4 फैमिली भेजता है, अ, जो, अ, मैगजीन्स आता है, न्यूज़पेपर आता है, उसकी, उसी की बात कर रहा हूँ। The total, the total mass of the magazine sent for recycling from our family in a year. एक साल में इतना ये डाटा दिया हुआ है। ठीक है, तो देखिए 4 फैमिली है जी, चेतन का फैमिली है, ललित का, रजत का, तरुण का। ठीक है, ये 4 फैमिली है। तो यहाँ पे देखिए ये जो 4 स्क्वायर बॉक्सेस आपको दिख रहे हैं, इसका मतलब है 4 केजी। क्या मतलब है? 4 केजी, मतलब इसका मतलब है 4 केजी। ठीक है, तो यहाँ चेतन चार चार आठ चार बारह चार सोलह, और ये दो का मतलब है आधा, मतलब दो के जी, ठीक है। तो ऐसे इस, इसी प्रकार यहाँ एक का मतलब है एक के जी, ठीक। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमसे, चलिए देखते हैं। Which family, which family had the least mass of old magazine sent for recycling. कौन सा फैमिली सबसे कम भेजा है? तो ललित भेजा है, तो कितना भेजा है? चार आठ बारह, बारह के जी, सिर्फ बारह के जी। तो हो गया आंसर, ए का आंसर है जी ट्वेल्व के जी, ठीक, ख़त्म। Find the total mass of the old magazine sent for recycling from Rajat family. Rajat family से कितना भेजा गया है? यहाँ पे आंसर मैंने एक्स्ट्रा बता दिया है, सिर्फ फैमिली बताना था। यहाँ कौन सा फैमिली था? ललित। आपको सिर्फ ललित का नाम लिखना था, मगर ये के जी बता दिया। यहाँ पे आपसे मास पूछा जा रहा, मास का जो मतलब होता है वो वेट से ही रिलेटेड होता है। क्या होता है? वेट से रिलेटेड होता है। तो कौन सा फैमिली का? रजत फैमिली से पूछा है। तो यहाँ देखिए रजत फैमिली से चार आठ बारह सोलह बीस बीस इक्कीस बाईस तेईस, मतलब तेईस के जी, ट्वेंटी थ्री के जी उसके फैमिली से भेजा गया। ये बी का आंसर ख़त्म। देखिए आपको Pictograph में हमेशा पिक्चर दिया रहेगा, इस टाइप का कुछ पिक्चर दिया रहेगा और उसी से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बताइए क्या है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं दूसरा क्वेश्चन की ओर, ठीक है। फिर अगला question, the pictograph below show the number of plant flower bed. Flower bed the, the number of the plant flower bed कैसे करेंगे? देखिए डैफोडिल्स, मैरीगोल्ड, ऑर्चिड, ट्यूपल्स, ठीक है। तो रिप्रेजेंट फाइव, एक क्या रिप्रेजेंट कर रहा? फाइव कर रहा, एक दो तीन चार पाँच, पाँच है। जहाँ पे तीन है इसको तीन काउंट करना है, जहाँ पे दो है दो काउंट करना है, जहाँ पे चार है चार काउंट करना है। क्वेश्चन क्या पूछा? Which type of plant is the most available in the flower bed. कौन सा प्लांट सबसे ज़्यादा है फ्लावर बेड में? तो हमको तो यहाँ ऑर्चिड ही दिख रहा है। तो कितना ज़्यादा है देखिए, पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस तीस पैंतीस और पैंतीस चार थर्टी नाइन, कितना है? एक आंसर हो जाएगा थर्टी नाइन। और कौन सा प्लांट ज़्यादा है? ऑर्चिड ज़्यादा है, ठीक। आपको ये थर्टी नाइन में एक्स्ट्रा बता दिए, ये सिर्फ ऑर्चिड आंसर करना था। बी का देख लो, find the difference between the number of marigold and tulip plant from flower. हमसे पूछा गया डिफरेंस बिटवीन किससे किससे, मैरीगोल्ड से और ट्यूपल से। तो इससे इसको माइनस कर देंगे तो हमको डिफरेंस मिल जाएगा। तो ये कितना है? पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस तीस और बत्तीस, पाँच दस पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, अठारह। तो अठारह से बत्तीस में से अठारह चल जाएगा तो कितना बचेगा? तो बारह में से हटा गया चार और तीन में से दो गया एक, तो कितना बचेगा? चौदह बचेगा।
तो कितना बचा बच्चों? चौदह बचा, चौदह बचा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आंसर हो जाएगा? फोर्टीन हो जाएगा। कितना डिफरेंस है जी? तो फोर्टीन का डिफरेंस है। बी का आंसर क्या हो जाएगा? फोर्टीन, फोर्टीन डिफरेंस है। अब चलिए अब देखते हैं अगला टॉपिक हमारा जो कि है Bar graph. Bar graph क्या होता है? तो Bar graph ये होता है कोई एक बार टाइप का चीज़, जैसे हम लोग आ, आ, आप लोग ऐड में देखते होंगे चॉकलेट्स का बार, बार के फॉर्म में आता है, ठीक है। जैसे किटकैट हो गया तो बार के फॉर्म में किटकैट रहता है, ठीक। फिर वहाँ पे आप डेयरी मिल्क भी खाते होगे तो देखिए बार के फॉर्म में रहता है, तो ऐसा बार रहता है, ठीक। तो वही बार से यहाँ पे रिलेटेड है। तो बार का डेफिनेशन क्या होता है? The organise data in the following frequency table can also represented by the bar graph. इसको बोला जाता है बार चार्ट भी बोला जाता है। Bar graph को क्या बोला जाता है? बार चार्ट के भी नाम से जाना जाता है, ठीक है। अगर Bar graph दिया रहे या बार चार्ट, दोनों एक ही बात है। चलिए ऐसे तो आपको समझ में नहीं आएगा, इस पर हम लोग करते हैं कुछ क्वेश्चन, उसके बाद आपको ज़्यादा ही क्लियर हो जाएगा, ठीक। क्या क्वेश्चन है देखिए, in a survey the favourite colour of student in a class are summarised in the following table, ठीक है। फेवरेट कलर दिया हुआ बच्चों का, या क्वेश्चन, ये क्वेश्चन दिया रहेगा, favourite colour number of student, blue है दस, ग्रीन है पंद्रह, रेड है चार और येलो है ग्यारह। चलिए थोड़ा सा हम लोग कलर चेंज कर लेते हैं, my favourite colour is purple, ठीक। तो ब्लू दस है, ग्रीन पंद्रह है, रेड चार है, येलो ग्यारह है। क्वेश्चन क्या पूछा है, what is the total number of student in the class. Class में टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितना है, तो सारे को जोड़ देंगे जी, तो पाँच चार नौ, नौ एक दस, जीरो हाथ में वन, एक दो तीन, थर्टी, नहीं नहीं थर्टी नहीं होना चाहिए, पाँच चार नौ जो दस हाथ में वन, एक दो, एक दो तीन चार, फोर्टी, सॉरी फोर्टी है, ठीक है। कितना है, फोर्टी स्टूडेंट है टोटल, तो टोटल कितना हो गया, फोर्टी स्टूडेंट, ख़त्म। इतना ही ईजी आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। Represent the data using a bar graph. Bar graph से हमको डाटा रिप्रेजेंट करना है, कैसे, अभी मैं दिखा सिखाता हूँ कैसे रिप्रेजेंट करना है। सबसे पहले आपको एक चार्ट बनाना है, थोड़ा लाइन का एक चार्ट बन गया, आ, कोई इशू नहीं है। ऐसा आपको एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस एक बना लेना है। इसको बोलते हैं एक्स एक्सिस, इसको बोलते हैं वाई एक्सिस, ठीक है। क्या बोलते हैं, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, ठीक। उसके बाद कितना स्टूडेंट है जी, तो चार, ग्यारह, पंद्रह, दस, ठीक है। तो हम लोग यहाँ से चार से स्टार्ट करते हैं, चार, पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह, ठीक है, यही जीरो ही है आपका, ठीक, ग्यारह तक ही लास्ट है, ठीक है। अब क्या बोल रहा है रिप्रेजेंट करने के लिए, कौन कौन कलर, पहले कलर ब्लू ग्रीन रेड, यहाँ पे हम लिख लेते हैं ब्लू ग्रीन रेड और लास्ट में क्या है, येलो है, लास्ट में क्या है, येलो है। तो ब्लू पे है दस, तो हमको इस, इसको कहाँ तक ले जाना है, कलर को चेंज करते हैं और इसको ले जाना है दस तक, ठीक है, एक सेकेंड, दस, ठीक, यहाँ देखिए अब एकदम दस तक यह मुड़ा हुआ है, ठीक है, ऐसे डॉट नहीं लगाना आपको। फिर ग्रीन देखिए, ग्रीन है पंद्रह पे, और पंद्रह यहाँ तक, पंद्रह भी दिया हुआ नहीं, इसको देखा ही नहीं मैंने, ओके वेट, कोई इशू नहीं है। तेरह चौदह, और यहाँ इसको हटा देते हैं, यहाँ पे पंद्रह, ठीक है। तो ग्रीन को ले जाइए पंद्रह पे ऐसा। फिर रेड, रेड है चार पे, रेड को ले जाइए चार पे। फिर येलो है ग्यारह पे, फिर येलो को लेके जाइए ग्यारह पे। आपको जितना दिया रहेगा, देखिए येलो कितना है, ग्यारह पे है। ये हमको तैयार, तैयार हो गया ग्राफ। बस हमसे यही पूछा गया है, क्या represent the data using the bar graph. Bar graph यही इसी को बोलते हैं क्या, Bar graph. क्या बोलते हैं इसको, इसको बोलते हैं Bar graph, ठीक, कंप्लीटेड। अब लास्ट क्वेश्चन क्या, which is the most favourite colour of the student. सबसे ज़्यादा कौन सा फेवरेट कलर है जी, तो ग्रीन। ग्रीन, सी का आंसर क्या हो जाएगा, ग्रीन, क्योंकि ग्रीन है फिफ्टीन और फिफ्टीन सबसे ज़्यादा नंबर है इसमें, तो ग्रीन इसका आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन और है, उसको करते ही फिर इस video को समाप्त करेंगे। छोटा सा क्वेश्चन है, एक तो आपको बार बनाने, Bar graph बोल दिया बनाने, एक देखिए Bar graph ऐसा दिया रहेगा, ठीक है। जब भी Bar graph का आपको क्वेश्चन इस एग्जाम्स में आएंगे तो आपको एक ऐसा सीट मिल जाएगा, ऐसा जो सीट दिख रहा है आपको, ये सीट मिलेगा, उसी पे आपको Bar graph बनाना है। हम तो रफ यहाँ पे बना दिए हैं, ठीक। तो क्वेश्चन देखते पढ़ते हैं, क्या बोलता है कि ये the given bar graph show monthly sale of the four brand of mobile phone. Monthly sale of the four mobile क्या है दिया हुआ है, ए पी के, नॉक, सैमसंग, ठीक।
थोड़ा अजीब नाम है यार, लिख देता है एप्पल उप्पल, एप्पल सैमसंग नोकिया जो भी, चलिए कोई बात नहीं। सेल्स इन यूनिट दिया हुआ है इधर और ब्रांड्स दिया हुआ है, ठीक है। पूछ रहा है find the ratio of monthly sale of A P E to the N O K, to that the N O K. क्या पूछा हमसे? रेशियो पूछ रहा है, मतलब रेशियो अनुपात जिसको बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। तो कौन सा कौन सा ए पी, ए पी देखिए आठ हज़ार, और क्या पूछा एन ओ के, एन ओ के कितना है रेशियो फाइव थाउजेंड। तो एक दो दो तीन, एक दो तीन जीरो ख़त्म, तो क्या बचेगा एट इस टू फाइव बच जाएगा। तो ये अपना आंसर है, यही रेशियो है एक आंसर, ठीक। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, find the ratio of the length of bar representing the monthly sale of A P E to that N O K. क्या पूछ रहा है हमसे? रेशियो पूछ रहा है, तो बार रिप्रेजेंटिंग, जो बार रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। क्या पूछ रहा है? बार रिप्रेजेंट जो कर रहा है। तो देखिए बार से पूछ रहा है, तो देखिए एन ओ के क्या है, यहाँ से यहाँ से लेके क्या कितना है, वन है, वन थाउजेंड का डिफरेंस है ना जी, यहाँ पे वन थाउजेंड का डिफरेंस है, और यहाँ से यहाँ से लेके कितना डिफरेंस है, फोर थाउजेंड का डिफरेंस है। कितना डिफरेंस है, पाँच छः सात आठ चार, फोर थाउजेंड का डिफरेंस है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, A P E is to N O K, तो क्या हो जाएगा फोर इज टू वन। अगर ऐसे नहीं समझ में आ रहा तो आप इसको लिख लो, पहले का डिफरेंस कितना था, four thousand is to one thousand, एक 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 ख़त्म, तो फोर इज टू वन। हमसे पूछा क्या था, ratio of the length of the bar representing of monthly sale, जो बार रिप्रेजेंट कर रहा है उसका मंथली सेल का A P E to that N O K कितना है, तो यहाँ से एक है और यहाँ से चार का डिफरेंस है, तो four is to one, four is to one. और सबसे पहले हम फोर क्यों लिखे, क्योंकि सबसे पहले हम क्या पूछा ए पी ई, अगर एन ओ के रहता तो वन इज टू फोर होता और एन ओ के बाद में है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन क्या पूछा, in what way does the bar mislead the reader, bar mislead the reader, कौन सा तरीका हो सकता है जो ग्राफ मिसलीड हो सकता है। तो सबसे पहले देखिए ए पी ई सी नंबर का है ये, ए पी ई क्या है, A P E eight is to five का रेशियो में है। देखिए एट और एट इज टू फाइव, ये फाइव थाउजेंड, ठीक है, तो एट बाई फाइव, ठीक है, या एट थाउजेंड बाई फाइव कर सकते हो। इसको अगर काटोगे तो वन पॉइंट सिक्स आ जाएगा, तो ये वन पॉइंट सिक्स टाइम्स क्या है, एन ओ के से ज़्यादा है, एन ओ के से कितना ज़्यादा है, वन पॉइंट सिक्स टाइम। अगर इसका डिफरेंस निकालोगे तो एन ओ के से वन पॉइंट सिक्स टाइम्स ज़्यादा है, मोर है। तो इसी प्रकार मिसलीड कर सकता है। तो ये जो रिज़ल्ट आया, this result, this result is different different from B. ये रिजल्ट क्या है, 1.6 टाइम ज़्यादा है किससे, रिजल्ट बी से अपना, डिफरेंट फ्रॉम द बी। अगर ये आपको समझ में नहीं आया होगा, एक बार आप फिर से इसको देखना तो क्लियर, क्लियर हो जाएगा, ठीक है। एक बार या दो बार फिर से रिपीट करना video को, समझ में आ जाएगा। तो चलिए अब मिलते हैं अब अगले video में। Thank you very much. And data handling यहीं पे अपना समाप्त होता है। और चैनल पे नए हो तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर लगाना। चलिए थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं अगले video में।